Welcome to MKR, मेरा नाम है Mandeep. इस वीडियो में करेंगे Class 9th के सब्जेक्ट MATHS का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है linear equations in two variables. इस चैप्टर की ये इंट्रोडक्शन वीडियो होगी। इंट्रोडक्शन वीडियो में हम कॉन्सेप्ट और फॉर्मूलेज जो भी हैं एक्सरसाइजेज को सोल्व करने के लिए उन सभी को डिटेल में एग्जाम्पल्स के साथ डिस्कस करेंगे। सो, इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन के अलावा जो भी इस चैप्टर की एक्सरसाइजेज हैं उन सभी को अलग-अलग वीडियो में सोल्व किया गया है। सभी वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। चैप्टर नंबर 4 का नई NCERT बुक के अकॉर्डिंग जो भी इंट्रोडक्शन है उसको स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट पेज से। चैप्टर का नाम यहाँ पर है linear equations in two variables. तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि लीनियर इक्वेशन क्या होती है। तो यहाँ पर लीनियर इक्वेशंस जो भी हमारी हैं उनकी डेफिनेशन दी गई है। इसमें कहा गया है a linear equation in which the highest power of variable is always 1 है। ऐसी कोई भी इक्वेशन जिसमें सबसे बड़ी पावर वेरिएबल की 1 हो तो उसे लीनियर इक्वेशन कहा जाता है। बिल्कुल सिंपल है, वेरिएबल की सबसे बड़ी पावर पूरी इक्वेशन में अगर 1 है तो वो हमारी लीनियर इक्वेशन हो जाएगी। इसके कुछ एग्जांपल्स लेंगे तो बिल्कुल अच्छी तरह से आप इसको समझ पाओगे। सो एग्जांपल में दो चीजें यहां पर मैं लिखता हूं, वन वेरिएबल और टू वेरिएबल। लीनियर इक्वेशन हमारी दो तरह की होती हैं, वन वेरिएबल में भी होती है और टू वेरिएबल में भी होती है। वन वेरिएबल के कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, जैसे यहां पर हमारा हो जाएगा टू एक्स प्लस में टू इक्वल्स टू में जीरो। यहां पर आप देख सकते हो वेरिएबल क्या है हमारा, एक्स वेरिएबल है और इस एक्स पे कुछ भी पावर नहीं लगी हुई है। अगर कुछ भी पावर नहीं लगी है तो इसका मतलब होता है पावर 1 होना। यहां पर जो भी वेरिएबल है इसकी पावर कितनी है, 1 है, तो ये हो जाएगी हमारी एक लीनियर इक्वेशन। और इसमें जो भी हमारा वेरिएबल एक्स है ये सिर्फ अकेला ही वेरिएबल है तो ये वन वेरिएबल में होगी। ये क्या हो जाएगी, linear equation in one variable. लेकिन चैप्टर में हमें क्या करना है, linear equation in two variables में हमें पढ़ना है। जो भी हमारी एक्सरसाइज में क्वेश्चंस आएंगे वहां पर हमें किस तरह की इक्वेशंस मिलेंगी, टू वेरिएबल्स वाली। यहां पर वन वेरिएबल का हमने एग्जाम्पल लिया है, अभी टू वेरिएबल का भी एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे यहां पर मैं एग्जाम्पल के लिए लिखता हूं टू एक्स प्लस में आ जाएगा थ्री वाई, उसके बाद प्लस में आ जाएगा फोर इक्वल्स टू में जीरो। ये हुआ है हमारा, यहां पर मैंने लिखी है एक इक्वेशन, ये एग्जाम्पल होगा linear equation in two variables है। हमारा एक्स वेरिएबल है, उसके बाद वाई वेरिएबल है, दो अलग-अलग वेरिएबल हमें मिल गए हैं, तो ये एग्जाम्पल हो जाएगा लीनियर इक्वेशंस का जो कि टू वेरिएबल्स में है, यानी कि linear equation in two variables. बहुत सिंपल है ना। देखो एक्स और वाई अलग-अलग दो वेरिएबल्स हैं और इनकी सबसे बड़ी पावर कितनी है, कुछ भी पावर दोनों पर नहीं लगी हुई है, इट मींस 1 है। तो ये एग्जाम्पल हो गया हमारा टू वेरिएबल्स जो कि हमारी लीनियर इक्वेशन दी गई है। अब जो भी जनरल फॉर्म होती है ना, कई सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं इसके। जैसे यहाँ पर और भी एग्जाम्पल ले सकता हूँ मैं, फोर एक्स प्लस में आ जाएगा हमारा एट वाई प्लस में हो जाएगा हमारा टेन इक्वल्स टू में जीरो। इसी तरह से अगर सिंगल वेरिएबल वन वेरिएबल के हमें एग्जाम्पल लेने हैं तो ये हो जाएगा हमारा गाइस यहाँ पर एट एक्स प्लस में ज़ीरो इक्वल्स टू में ज़ीरो, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, एक लीनियर इक्वेशन हो जाएगी वन वेरिएबल में। अगर वेरिएबल एक है तो वन वेरिएबल वाली लीनियर इक्वेशन होगी, अगर वेरिएबल दो अलग अलग हैं तो उसे टू वेरिएबल वाली लीनियर इक्वेशन कहा जाएगा। कई सारे एग्जाम्पल इसके हम लिख सकते हैं अपनी तरफ से भी बनाकर। एग्जाम्पल्स के बाद अब बारी आ जाती है जनरल फॉर्म की। किसकी जनरल फॉर्म हमें समझनी है, linear equation in two variables की जनरल फॉर्म क्या होती है। यहां पर लिखा गया है, जैसे यहां पर है ए एक्स प्लस में बी वाई प्लस में सी इक्वल्स टू में जीरो। यहां पर जो भी हमारा एक्स और वाई है ये तो होते हैं हमारे वेरिएबल्स। अब ए और बी जो है ना, इनको हम क्या कहेंगे, जो भी हमारा ए और बी है इनको कहा जाता है कोफिशिएंट। यहां पर जो भी एक्स है इसका कोफिशिएंट ए होगा, वाई का कोफिशिएंट बी होगा। तो ए और बी ये होंगे हमारे कोफिशिएंट्स। इसके बाद हमारा यहां पर सी बचता है, ये सी क्या हो जाएगा हमारा, यहां पर सी को कहेंगे कांस्टेंट टर्म। कांस्टेंट टर्म क्यों कहा जाता है, क्योंकि सी के साथ कोई भी वेरिएबल नहीं होता है। वेरिएबल एक्स और वाई है, दोनों यहां पर ए और बी के साथ में है, सी को अकेला इन्होंने छोड़ रखा है, तो ये हो जाएगी हमारी कांस्टेंट टर्म है। इसके अलावा आपको पता ही है जो भी हमारा एक्स और वाई है इनको क्या कहा जाता है, वेरिएबल्स कहा जाता है। जो भी हमारा ए और बी है ये नंबर पार्ट होते हैं। जो भी हमारी टर्म है ना इनमें नंबर पार्ट होते हैं, एक्स के साथ कोई भी नंबर होगा। जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पर एक इक्वेशन मैं लिख देता हूँ, इक्वेशन हो जाएगी मेरी यहाँ पर टू एक्स प्लस में हो जाएगा फोर वाई, उसके बाद प्लस का साइन लगा करके आ जाएगा यहाँ पर गाइज एट और इक्वल्स टू में जीरो। यहाँ पर मेरा टू क्या है, जो भी ये टू है ना ये हो जाएगा कोफिशिएंट एक्स का। उसके बाद y के साथ यहां पर नंबर पार्ट कौन सा है, फोर है, तो ये भी हमारा कोफिशिएंट हो जाएगा। किसका कोफिशिएंट होगा ये, y का कोफिशिएंट। और जो अकेला नंबर है जिसके साथ कोई भी वेरिएबल ना तो x है ना ही y है, उसको कहेंगे हम कांस्टेंट टर्म है। और जो भी हमारा x और y है इनके बारे में तो आपको बता ही चुका हूं, ये क्या होते हैं हमारे x और y, ये होते हैं हमारे वेरिएबल्स। बहुत सिंपल है, x का कोफिशिएंट यहां पर टू है, y का कोफिशिएंट यहां पर फोर है, एट हमारी कांस्टेंट टर्म है, x और y हमारे दोनों वेरिएबल्स हैं। तो जो भी linear equation in two variables है उसकी डेफिनेशन, एग्जांपल को हमने समझा, उसकी जनरल फॉर्म क्या होती है, उसमें जो भी हमारी बेसिक बेसिक पॉइंट्स होते हैं वो सारे हमने समझ लिए हैं। अब जो भी linear equation in two variables है इसके सॉल्यूशंस की बात करेंगे, इसको किस तरह से सोल्व करना है उसकी बात करेंगे। उसके लिए मूव करते हैं गाइस नेक्स्ट पेज पर। लीनियर इक्वेशंस क्या होती है, उसकी जनरल फॉर्म क्या होती है, पीछे वाले पेज पर समझने के बाद अब इस वाले पेज पर समझ लेते हैं कि लीनियर इक्वेशन को किस तरह से सोल्व किया जाता है। यहां पर हमें दिया है solution of linear equation. Linear equation को सोल्व कैसे करना है उससे रिलेटेड हमें एक पॉइंट दिया गया है। इसमें कहा गया है a linear equation in two variable has infinitely many solutions. ये तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया कि जो भी हमारी लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स में होती है उसके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस यानी कि अनगिनत SOLUTION होते हैं। सुनने में काफ़ी इंटरेस्टिंग है, कैसे फाइंड करने हैं ये सॉल्यूशंस, इसको समझने के लिए हमारे पास है एक एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में x प्लस में two y minus six equals to में जीरो, ये हमें एक लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स में दी गई है। यहाँ पर x और y हमारे वेरिएबल्स हैं। अगर इस इक्वेशन को हमें SOLUTION, इसके SOLUTION हमें फाइंड करने हैं तो उसके लिए एक साइड में इस तरह से सबसे पहले आपको एक टेबल बनाना होगा। ठीक है, इस तरह से टेबल बना लो, कितने SOLUTION फाइंड करने हैं उसी के अकॉर्डिंग आपने टेबल बनाना है। मान लो हमें तीन SOLUTION फाइंड करने हैं तो हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से हम टेबल बना लेंगे और एक बॉक्स में ऊपर x लिखेंगे, उससे नीचे वाले में y लिख देंगे। अब बचे यहाँ पर तीन तीन SOLUTION फाइंड कर लेंगे। सोल्व कैसे करना है, SOLUTION फाइंड कैसे करना है, एग्जाम्पल में हमारे पास जो भी इक्वेशन है इसको लिखेंगे x प्लस में टू वाई, ये तो एज इट इज लिखेंगे। जो हमारी कांस्टेंट टर्म माइनस में सिक्स है इसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा माइनस सिक्स है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा प्लस का सिक्स है। अब यहाँ पर क्या करना होगा हमें, जो भी हमारा x है ना, मान लेंगे x हमारा यहाँ पर टू है, हमने लेट कर लिया कि x हमारा टू है, तो जो भी हमने टू लेट किया है ना, इस x की जगह पर उसकी वैल्यू हमें पुट कर देनी है। X टू लेट किया है तो टू हमने पुट कर दिया, प्लस में टू वाई हमारा as it is equals to में आ जाएगा सिक्स से। अब यहाँ पर टू वाई इक्वल्स टू में तो सिक्स आ जाएगा, प्लस का जो टू है दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे हो जाएगा माइनस का टू, वाई इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा, सिक्स में से टू को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फोर, और y के साथ में यहाँ पर टू मल्टीप्लाई है, इसको दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में टू टू जा हो जाएगा फोर। हमने यहाँ पर क्या किया, जो भी हमारा x था उसकी जगह पर टू पुट किया तो y की वैल्यू क्या मिल गई हमें, टू मिल गई। X हमने टू पुट किया तो y की वैल्यू हो गई टू। इसी तरह से अब नेक्स्ट है x जो है उसकी जगह तो हमने लेट कर लिया, कुछ भी आप अपनी तरफ से लेट कर सकते हो, वन टू थ्री जीरो जो भी लेट करना है आप खुद से कर सकते हो। अब नेक्स्ट वाली सिचुएशन में मैं क्या करता हूं, x प्लस में टू वाई इक्वल्स टू में सिक्स, इक्वेशन सबसे पहले एज इट इज लिखता हूं। अब मैं लेट कर लेता हूं y की जगह पर, कुछ भी लेट कर लो। मान लो y हमारा जीरो होगा, अगर y हमारा जीरो है तो x की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, इक्वेशन में हमें y की जगह पर जीरो ये वाली वैल्यू पुट करनी होगी। सो यहां पर आ जाएगा हमारा x प्लस में two as it is, y की जगह पर मैं जीरो रखूंगा, उसके बाद इक्वल्स टू में सिक्स से x क्या हो जाएगा मेरा, x प्लस में टू मल्टीप्लाई में जीरो, टू को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा जीरो इक्वल्स टू में सिक्स है। x में मैं जीरो ऐड करूंगा तो x ही रहेगा, इक्वल्स टू में सिक्स मेरा एज इट इज. y अगर हमारा जीरो है तो x की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर सिक्स। इसी तरह से हम बहुत सारे सॉल्यूशंस फाइंड कर सकते हैं। हमें एक SOLUTION और फाइंड करना है अभी, तो यहाँ पर फिर से मैं जो भी हमारी इक्वेशन है X प्लस में टू वाई इक्वल्स टू में सिक्स इसको लिखता हूं। अब की बार मैं लेट कर लेता हूं कि x हमारा जीरो होगा। अगर x हमारा जीरो है तो x की जगह पर आ जाएगा जीरो, प्लस में आ जाएगा टू वाई इक्वल्स टू में आ जाएगा सिक्स है। जीरो प्लस में टू वाई करेंगे तो ये हमारा टू वाई ही रहेगा, इक्वल्स टू में सिक्स आ जाएगा। हमें y की वैल्यू फाइंड करनी है तो y इक्वल्स टू में सिक्स एज इट इज रहेगा, y के साथ में टू कैसे है मल्टीप्लाई में दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो हो जाएगा ये डिवाइड में टू, टू से सिक्स को कैंसिल कर देंगे थ्री टाइम्स पर y की वैल्यू यहां पर आ जाती है थ्री। अगर x मैंने जीरो रखा तो y की वैल्यू थ्री आ गई, ठीक है, x की जगह पर जीरो पुट करने पर y की वैल्यू आ गई थ्री। जो भी हमारी ये लीनियर इक्वेशन है इसके तीन SOLUTION यहां पर हमने फाइंड कर लिए हैं। अब जो भी इस बॉक्स में हमने फाइंड किए हैं, अगर हमें बॉक्स में ना लिखने हों तो इस इक्वेशन के जो भी SOLUTION है उनको लिखा कैसे जाएगा। एक ब्रैकेट बनाएंगे इस तरह से, ठीक है, एक ब्रैकेट बनाएंगे, ब्रैकेट के अंदर जो भी हमारा x और y की वैल्यू मिली है उसको हमें लिख देना है। x की वैल्यू टू है, y की वैल्यू टू है, तो इस तरह से लिख देंगे टू कोमा टू। इसी तरह से नेक्स्ट एक और ब्रैकेट बना लेंगे, यहाँ पर है हमारा सिक्स जीरो। हमेशा ब्रैकेट के अंदर जो भी पहले लिखा जाएगा वो x की वैल्यू होगी, सेकंड जो लिखा जाएगा वो y की वैल्यू होगी। तो यहाँ पर सिक्स x की वैल्यू है, y की वैल्यू है जीरो, तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्स कोमा जीरो। इसी तरह से आगे फिर से इस वाले SOLUTION को लिखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा जीरो कोमा थ्री। हर एक ब्रैकेट में हमने x की वैल्यू पहले लिखी है और y की वैल्यू बाद में लिखी है। जो भी हमारा ये यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लिया था, इक्वेशन ली थी, इसके तीन SOLUTION हमने इस तरह से फाइंड कर लिए। अगर ग्राफ बनाना हो तो इस तरह से आपको लिखना है। वैसे ग्राफ जो है वो सिलेबस से हटा दिया गया है इस चैप्टर से, तो इस तरह से बनाने की बजाय आप इस तरह से इसके SOLUTION लिख सकते हो। जो भी SOLUTION था लीनियर इक्वेशन का वो किस तरह से करना है और कितने SOLUTION आप फाइंड कर सकते हो, इस वाले पेज पर मैंने समझा दिया है आपको। So solution of linear equation in two variables, ये कॉन्सेप्ट हो जाता है कंप्लीट। इसी कॉन्सेप्ट के साथ chapter number four linear equation in two variables का जो भी इंट्रोडक्शन है वो हो जाता है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सभी के सभी कॉन्सेप्ट आपको समझ आए होंगे। अगर आए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर कर देना, जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Class 9 से रिलेटेड जो भी एजुकेशनल वीडियोस हैं इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। इसके अलावा चैप्टर नंबर 4 की जो भी एक्सरसाइजेज हैं उनको अलग-अलग वीडियो में सोल्व किया गया है। सभी वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।